नमस्कार किसान भाइयों, आपने tamatar ki kheti ज़रूर लगाई होगी, लेकिन जो मैं वैरायटी बताने वाला हूँ वो आपने वैरायटी I think मुझे लग रहा है कि नहीं लगाई होगी, क्योंकि ये ऐसी टॉप मोस्ट वैरायटी है जो कि इसका जो उत्पादन बहुत ज़्यादा अधिक होता है। साथ ही में जो फल की क्वालिटी है, जो कलर है फल का, वो बहुत ही अच्छा साफ़ सुथरा आता है। और जो फल है वो काफ़ी यानी कि 50 से 100 ग्राम के बीच में फल का जो वज़न है वो होता है। और साथ ही में ये फल इतना अच्छा होता है कि, और साथ ही में किसान भाइयों जो पौधा है टमाटर का, जो हाइब्रिडों का, वो उसकी जो हाइट है वो हाइट कम से चार से पाँच फीट ऊंची हो जाती है, जो कि आपको कुछ रस्सियों और बांस के द्वारा आपको ये खेती करनी पड़ेगी। किसान भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर आप नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले बटन को ज़रूर दबा दें, जिससे कि आपको वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। साथ ही में किसान भाइयों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो सबसे पहले मैं आपको वैरायटियों के बारे में बताऊंगा, वैरायटियों के बारे में साथ ही बताऊंगा कि जो फल की क्वालिटी है क्या है, उसका वज़न कितना होता है और जो प्रति हेक्टेयर के अकॉर्डिंग जो उसका उत्पादन निकलता है कितना निकलता है। तो सबसे पहले सेमेंस कंपनी की अभिलाष टमाटो जो वैरायटी है एफ वन, जो इसका अनुकूल समय है जुलाई से दिसंबर में आप बो सकते हैं। साथ ही में मिट्टी कौन-कौन सी होनी चाहिए, काली दोमट में भी आप लगा सकते हैं, बलुई दोमट में लगा सकते हैं। और आपके खेत में जो कि पानी की निकासी अच्छी होनी चाहिए। साथ ही में फल रंग का जो है, आपको जब आपका फल देने लगेगा पौधा तो उसमें लाल कलर का फल आएगा, वो भी गोलाकार होगा और चमक एकदम गोल, मतलब टमाटर के पौधे पर एकदम चमक लाइट मारता हुआ दिखेगा आपको। साथ ही में जो फल का वजन है अस्सी से सौ ग्राम तक का आता है। और जो आप फर्स्ट हार्वेस्टिंग जब करोगे तो आपको जो साठ से पैंसठ दिनों में आपकी जो फसल है तैयार होगी, मंडी में आप कल्टीवेशन कर सकते हैं, जो कि फल को तोड़ के मंडी में बेच सकते हैं। और जो उसकी सेल्फ लाइफ है जो कि आठ से नौ महीने की होती है। और जो उसका जो प्राइस आपको बता दूं किसान भाइयों, दस ग्राम यानी कि जो पाँच सौ पचास पाँच सौ साठ रुपये का आपको जो बीज का टमाटर का जो हाइब्रिड है बीज वो मिल जाएगा आराम से। और जो इसका उत्पादन है प्रति हेक्टेयर मैट्रिक टन आपको एकड़ के हिसाब से पचास से पचपन निकल जाता है। वो डिपेंड करता है आपके खेत की उर्वरक शक्ति कैसी है और पानी की निकासी कैसी है। और साथ ही में जो प्रति एकड़ का जो सीड है मैंने आपको पहले बताया है। और साथ ही में किसान भाई जब आप अपनी पौध की रोपाई करोगे तो आप मल्चिंग के द्वारा रोपाई बेड बना करके कर सकते हैं और ड्रिप इरिगेशन सिस्टम भी लगा सकते हैं। साथ ही में जो पौधे की जो दूरी है वो दो फीट मिनिमम आपको रखनी पड़ेगी, क्योंकि जो पौधे की जो हाइट है वो तीन से चार से पाँच फीट भी हो जाती है।
किसान भाई दूसरी वैरायटी है US agriseed S W पंद्रह ज़ीरो आठ, जो कि जो इसका अनुकूल समय है, रबी खरीफ सीज़न में आप लगा सकते हैं। और मिट्टी की बात करें वहीं पर तो हल्की एंड भरी जरा उत्तम जल निकासी का प्रबंध बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप अगर बारिश के संबंध में लगा रहे हैं तो उसकी जो पानी की निकासी है वो अच्छी होनी चाहिए। साथ ही में जो फल है एकदम रेड कलर का आएगा, एकदम चमकता लाइट मारता हुआ। जो फल का वज़न है नब्बे से सौ ग्राम का एक फल का वज़न होगा। जो प्रतिरोधकता है एल सी वी डब्ल्यू और जो फर्स्ट हार्वेस्टिंग आप साठ से पैंसठ दिन में भी इसकी कर सकते हैं। जो इसकी सेल्फ लाइफ होती है सात से आठ महीने की होती है। और साथ ही में आपको एक एकड़ के दर से आपको जो बीज की जो आवश्यकता पड़ेगी वो पैंतालीस से पचास ग्राम की आवश्यकता पड़ेगी। और जो इसके सिंगल लाइन प्लांटेशन है, जो कि आपको आठ हज़ार पौधे आपको एक एकड़ में रोपने पड़ेंगे। साथ ही में जो पौधे की जो डिस्टेंस दूरी है, यानी कि एक से डेढ़ फीट की दूरी आप रख सकते हैं। जो इसकी हाइट है तीन फीट मिनिमम जाती है और इससे ऊपर भी जा सकती है। अब बात करते हैं तीसरी वैरायटी की, जो कि सिजेंटा कंपनी की है, हिमनसन हाइब्रिड है, जो कि ये अच्छी खासी हाइब्रिड है और इसे जो आपको रबी और खरीफ के सीज़न में आपको ये लगा सकते हैं। साथ ही में जो मिट्टी है, पीली मिट्टी में आप लगा सकते हैं, दोमट में लगा सकते हैं, बलुई में लगा सकते हैं, काली मिट्टी में भी आप इस फसल को लगा सकते हैं। साथ ही में जो इसका उत्पादन है इस वैरायटी का 40 से 45 टन प्रति एकड़ के हिसाब से निकलता है और जो इसकी सेल्फ लाइफ होती है सात से आठ महीने की होती है। जो जिस इसकी जो हार्वेस्टिंग है पैंसठ से सत्तर दिन में आप कर सकते हैं और जो फल का साइज़ है वो गोलाकार आएगा और साथ ही में उसकी जो चमकदार है वो बहुत ही ज़्यादा चमक आएगी, बाकी दोनों वैरायटियों से बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। और जो इसका टमाटर का जो रंग है लाल होगा थोड़ा और जो फल वज़न है नब्बे से सौ ग्राम का जो एक फल निकलता है। साथ ही में जो पौधे की जो ऊंचाई है पाँच से छः फीट की मिनिमम हो जाती है इसकी। और जो प्रति पौधा फल जो देने वाला है जो कि दस से दस से स्टार्ट होता है और आपको बीस पच्चीस के जी एक पौधे से निकलता है। तो साथ ही में प्रति एकड़ का जो सीड की जो आवश्यकता पड़ेगी आपको साठ से अस्सी ग्राम की आवश्यकता पड़ेगी। और वहीं डिस्टेंस की बात करें, जैसे कि आप पौधा लगाना चाहते हो, टमाटर की पौध रोपाई करना चाहते हो, तो आपको डेढ़ फीट से दो फीट की दूरी में आपको पौधा रोपना है। उसी के साथ में आपको जो बेड से बेड की दूरी है मिनिमम ढाई से तीन फीट की दूरी ज़रूर रखें, उससे ज़्यादा पास में ना लगाएँ, क्योंकि जो इसकी जो फल का जो डहलियाँ हैं वो भी ज़्यादा काफ़ी निकलती हैं और इसकी हाइट भी ज़्यादा होती है। तो आपको ये बेड बना कर के अच्छी आपको उत्पादन देगा ये। बात करते हैं सिजेंटा की जो दूसरी कंपनी है शाही बत्तीस इक्यावन हाइब्रिड है, जो इसकी जो मिट्टी है सॉइल हल्की मिट्टी होनी चाहिए, भारी मिट्टी भी आप लगा सकते हैं।
जो इसका अनुकूल समय है, जुलाई से फरवरी में आप कभी भी लगा सकते हैं। जो इसका फल का वज़न है, पचहत्तर से नब्बे ग्राम का होता है। प्रथम जो आप हार्वेस्टिंग करेंगे, साठ से बासठ दिन में आपकी जो फसल है तैयार हो जाएगी। वहीं उत्पादन की बात करते हैं, प्रति एकड़ से आपका तीस से पैंतीस टन जो इसका उत्पादन है वो निकल के आएगा आपको। इससे भी ज़्यादा भी हो सकता है, वो आपका डिपेंड करता है खेत की उर्वरक शक्ति पर। जो इसकी सेल्फ लाइफ होती है छः से सात महीना होती है। जो फल का साइज़ होता है वो गोलाकार होता है, कलर आकर्षित एकदम लाल रंग का होता है। जो प्लांट की जो ऊंचाई है पाँच से छः फीट की हो जाती है। और जो प्रति पौधा है जो आपको दस से दस से बीस के जी के हिसाब से आपको एक पौधे से फल का जो उत्पादन है वो आराम से निकल के आएगा। और साथ ही में जो बीज की जो आवश्यकता पड़ेगी आपको साठ से साठ से सत्तर ग्राम की आवश्यकता पड़ेगी। और जो आपको डिस्टेंस है, जब पौधे की रोपाई करोगे टमाटर की तो बेड बना करके ही आप जैसे रोपाई करते हो तो आपको मिनिमम दो फीट की दूरी पे आपको पेड़ पौधे की दूरी रखनी है। साथ ही में जो बेड की दूरी है तीन से साढ़े तीन फीट आप रख सकते हैं। और साथ ही में किसान भाइयों में आपको जो सिजेंटा की जो शाही जो बत्तीस इक्यावन जो हाइब्रिड है, आपको वो ये ब्रांड किस किस राज्यों में आप लगा सकते हैं? मध्य प्रदेश में लगा सकते हैं, उत्तर प्रदेश में, महाराष्ट्र में, पंजाब में, हरियाणा में, आसाम, गुजरात और हिमाचल प्रदेश में, कर्नाटक में, आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना और वेस्ट बंगाल, साथ ही में राजस्थान और झारखंड में भी आप लगा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपके यहाँ टेम्परेचर कुछ अलग है, कुछ ज़्यादा है, ऐसा नहीं है, आप हर जगह इसको लगा सकते हैं, बट पानी की निकासी अच्छी होनी चाहिए, जल भराव नहीं होना चाहिए। और साथ ही में किसान भाइयों मैं आपको बता दूं कि अगर आप टमाटर की खेती लगाना चाहते हैं, कोई सी भी आप हाइब्रिड, देसी वैरायटी कोई सी भी आप लगाना चाहते हो, तो सबसे पहले आपके जो एरिया में जो किसी ने टमाटर की खेती की है उनसे सलाह ज़रूर लें, जिससे कि आपको पता लग जाएगा कि हमारी एरिया में जो मिट्टी है, जो इन्वायरमेंट है, यानी कि वातावरण है, उसके अनुसार में किस वैरायटी ने ज़्यादा उत्पादन दिया है। और अगर उत्पादन आपको अच्छा मिलेगा, सही समय पर मिलेगा, तो आपको जो प्रॉफिट है यानी कि जो आपकी अर्निंग है वो भी बहुत ज़्यादा होगी। साथ ही में जो आपका खर्चा आएगा ज़्यादा अगर दूसरी हाइब्रिड को आप लगाएंगे तो, क्योंकि उसकी जो कंडीशंस होती हैं कुछ अलग अलग भी हो सकती हैं, तो आप उनके अकॉर्डिंग करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी आ सकती है। साथ ही में अगर आपने अपनी एरिया में रिसर्च कर लिया कि हमारी एरिया में कौन सा बीज अच्छा उत्पादन दिया है, साथ ही में सक्सेसफुल है, तो उसे आप लगाओगे तो आपके लिए इजी रहेगा। क्योंकि सबसे पहले ना तो आपको ट्रेनिंग की ज़रूरत पड़ेगी किसी से भी। हमारी छोटी-छोटी गलतियों के कारण ही हम उत्पादन और प्रॉफिट नहीं ले पाते हैं। किसान भाइयों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दें, घंटी वाले बटन को ज़रूर दबाएं और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करें। धन्यवाद।